जय Hind friends, good morning. Defence commando channel में आप सभी का स्वागत है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बिहार में जो आपको माली की वैकेंसीज आई है और बिहार मुजफ्फरपुर और दानापुर एआरओ में जो वैकेंसीज आर्मी की चल रही है, तो उसके सुबह में कितने कैंडिडेट दौड़ लगाएंगे, कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, मैं इससे रिलेटेड सारी जानकारी दूंगा। और जो आपको बिहार में एक हज़ार माली की बहाली होगी, और मैंने आपको बताया था कि पाँच सौ चौंतीस जो डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली के बारे में मैंने बताया था, उससे रिलेटेड मैं आपको सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अड़तीस कार्यालय सहायकों की भी आपको जो बहाली होने वाली है, मैं सारी डिटेल्स इसमें बताऊँगा। खास करके मैं आर्मी की जो भी तैयारी कर रहे हैं कैंडिडेट्स, उनके लिए भी मैं आपको रोज़ की अपडेट आपको देता रहूँगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दे। साथ ही मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन आर्मी से रिलेटेड बुक्स के बारे में भी बताऊंगा। पहले आप दौड़ निकाल लीजिए, फिर उससे मेडिकल से रिलेटेड मैं वीडियो आपको प्रोवाइड जरूर करूँगा कि आर्मी की मेडिकल में अधिकांशतः स्टूडेंट कहाँ गलती करते हैं जिसकी वजह से उनको डिसक्वालीफाई कर दिया जाता है। तो मैं संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दूंगा। और ये नए न्यू वैकेंसी जो आने वाली है आपको, उसकी जो आपको वेतन की भी बात की जाए तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पच्चीस हज़ार सात सौ बीस रुपये रखी जाएगी। तो एक इसमें कौन कौन से भत्ते दिए गए हैं, मैं सारी जानकारी इसमें वीडियो में दूंगा। तो चलिए वीडियो में कंटिन्यूअसली बने रहेगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे दे रहा है कि बिहार में एक हज़ार माली की होगी नियुक्ति, पच्चीस हज़ार सात सौ बीस रुपये होगा वेतन। तो उनका वेतन जो मिलेगा पच्चीस हज़ार सात सौ बीस रुपये और एक हज़ार माली की वैकेंसी होगी। तो भवन निर्माण विभाग के उद्यान उद्यान प्रमंडल पटना में इस साल करीब एक हज़ार माली की नियुक्ति होगी, ठीक है। इन्हें करीब पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह वेतन मिलेगा। इनकी तैनाती पटना के सभी पार्कों सहित सरकारी भवनों में होगी। बीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस में राज्य कैबिनेट ने एक हज़ार माली का स्थायी पद सृजित करने की मंजूरी दे दी थी। इसके बाद इस पर प्रक्रिया शुरू हो गई। इसके तहत फिलहाल उद्यान प्रमंडल पटना इसकी नियमावली बनाने में जुटा है। इस नियमावली को राज्य कैबिनेट से मंजूरी के बाद नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी। सूत्रों का कहना है कि पार्क और सरकारी उद्यानों की देखरेख के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में सात सौ सैंतालीस अस्थायी माली थे। दो हज़ार दस तक इनमें से दो सौ उनचास पद शेष रह गए हैं। तो दो हज़ार दस तक इसमें दो सौ उनचास पद ही रह गए हैं। दो हज़ार बीस में, में भी करीब सौ माली रिटायर हो गए। ऐसे में उद्यानों के संरक्षण और देखभाल के लिए सरकार ने उद्यान प्रमंडल पटना में माली के एक हज़ार पद सृजित करने का फैसला किया है। सूत्रों के अनुसार माली के पद पर नियुक्ति होने वाले को हर महीने पच्चीस हज़ार सात सौ बीस रुपये वेतन मिलेगा। इसमें मूल वेतन, महंगाई भत्ता, एच एच आर ए यानी कि हाउस रेंट, मेडिकल और टी ए भी शामिल है। तो टोटल आप इसमें आपको भत्ते इसमें शामिल है पच्चीस हज़ार सात सौ बीस रुपये में। और यहाँ आप देख सकते हैं कि जो यहाँ दिया गया है कि राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ लोगों को, लोगों तक समय से पहुंचे, इसको लेकर सभी प्रखंडों में एक एक हेल्प डेस्क और हर जिले में एक सामाजिक सुरक्षा कोषांग बनाने का निर्णय लिया गया है, जहां लोगों की शिकायतों का डाटाबेस तैयार किया जाएगा। वहीं से उन शिकायतों के निष्पादन के लिए संबंधित विभाग व डीएम को भेज दिया जाएगा ताकि लोगों की योजनाओं का लाभ तुरंत मिल सके और उन्हें किसी तरह की परेशानी ना हो। इसके लिए पाँच सौ चौंतीस डाटा एंट्री ऑपरेटर व अड़तीस कार्यालय सहायकों की संविदा पर नियुक्ति होगी। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि पाँच सौ चौंतीस डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी कि जिसको डाटा एंट्री ऑपरेटर बोलते हैं, ठीक है, डीईओ बोलते हैं। तो डाटा एंट्री ऑपरेटर से रिलेटेड अगर आपको किसी चीज़ की जानकारी नहीं है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उसका वीडियो आपको जरूर प्रोवाइड करूंगा। इसका एग्जाम किस प्रकार होता है, नियुक्ति से रिलेटेड आपको कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, तो फिर मुझे न्यू एनर्जी मिलती है और मुझे वीडियो बनाने का उतना ही उत्साह अंदर से भरता है। आप लोग की एक लाइक और एक कमेंट मुझे बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक फील कराती है। तो जिलों में एक कार्यालय सहायक की नियुक्ति संविदा पर बेल्ट्रॉन के माध्यम से की जाएगी। अधिकारियों के मुताबिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के हर प्रखंड और जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग में एक एक डाटा एंट्री ऑपरेटर कार्यालय सहायक को मानदेय पर रखने का निर्णय लिया गया है। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर जो होता है, जिसको आपको बहुत से आदमी उसको बेल्ट्रॉन के मतलब आपको जगह पे उनको बेल्ट्रॉन के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरह आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी कि बेल्ट्रॉन की जितनी भी आपको एग्जाम्स होती है, किस प्रकार से उसकी प्रक्रियाएँ होती है नियुक्ति के, मैं सारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आपको इन सब चीज़ से अनभिज्ञ है तो आप मुझे कमेंट करें और आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में जो आपको आर्मी से रिलेटेड, दौड़ से रिलेटेड आपको होगी कि आपको गुरुवार की यानी कि आज की सुबह में कितने कैंडिडेट को बुलाया गया था मुजफ्फरपुर एआरओ और दानापुर एआरओ में, और कितने कैंडिडेट वहां पे पहुंचे, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में कंटिन्यूअसली बने रहिएगा। तो देखिए यहाँ दिया गया है कि आठ जिले के उनचालीस सौ अड़सठ युवा आज लगाएंगे दौड़। तो आज यानी कि गुरुवार को आपको 28 दिसंबर की मैं बात कर रहा हूँ, सॉरी 28 जनवरी की मैं बात कर रहा हूँ, 28 जनवरी 2021 को। तो आपको 28 जनवरी 2021 को उनचालीस सौ अड़सठ कैंडिडेट आपको दौड़ लगाएंगे। और ये आपको किस ट्रेड से रिलेटेड है मैं ये भी बताऊंगा आपको। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है कि चक्कर मैदान में गुरुवार की सुबह से शुरू होने वाली सेना बहाली की तैयारी पूरी कर ली गई है। पहले दिन आठ जिले के उनचालीस सौ अड़सठ युवा सोल्जर टेक्निकल ट्रेड के लिए दौड़ लगाएंगे। तो आपको टेक्निकल की जो आपको कैंडिडेट है, टेक्निकल की जो आपको वैकेंसी है, उसमें आठ जिलों के कैंडिडेट उनचालीस सौ अड़सठ कैंडिडेट आपको भाग लेंगे, ठीक है। और इस आपको उनचालीस सौ अड़सठ ही कैंडिडेट है, क्योंकि आठ जिला की वैकेंसी मुजफ्फरपुर एआरओ से होती है और उनचालीस सौ अड़सठ कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है। इसमें मुजफ्फरपुर, मधुबनी, दरभंगा, सीतामढ़ी, शिवहर, समस्तीपुर, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण के अभ्यर्थी शामिल होंगे। बिहार झारखंड के आर्मी भर्ती बोर्ड के डीडीजे ब्रिगेडियर जग्गी ने बुधवार को तैयारियों की समीक्षा की। सेना बहाली के लिए मुजफ्फरपुर एआरओ के पचपन हजार और दानापुर एआरओ के करीब नवासी हजार अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है। तो पूरी आवेदन की बात की जाए, जितनी भी ट्रेड्स होती है, जैसे आपको ट्रेडमैन, टेक्निकल, नर्सिंग, आर्मी क्लर्क, जीडी, इन सारी ट्रेड के लिए जो आपको वैकेंसीज होती है, इस सारी ट्रेड में आपको पचपन हज़ार मुजफ्फरपुर से और नवासी हज़ार दानापुर एआरओ से आपको आवेदन किया गया है। ठीक है, मार्शलिंग एरिया से मिलेगा प्रवेश। तो आपको मुजफ्फरपुर जो सेना बहाली में कोरोना प्रोटोकॉल का ख्याल रखा जाएगा। अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड के अनुसार गुरुवार की सुबह करीब दो बजे से, तो इस बार भी आपको दो बजे ही एंट्री की टाइम दी गई है। एक बजे दो बजे से तो लोग वहाँ पे आपको लगने लगता है लाइन में, तो यहाँ पे भी दो बजे से आपको एंट्री का समय दिया गया। दो बजे से कोरोना प्रोटोकॉल के हिसाब से अभ्यर्थियों के फायरिंग रेंज रेंज से आपको स्थित रेस्ट हाउस से मार्शलिंग एरिया एरिया के प्रवेश कराया जाएगा आपको। तो मार्शलिंग एरिया जो है, मार्शलिंग एरिया के द्वारा आपको उसी के अंदर से आपको प्रवेश कराया जाएगा। इसके बाद रफ हाइट, इसके बाद रफ हाइट, वेट व एडमिट कार्ड की जांच के बाद दौड़ के लिए बैच बनाया जाएगा। तो आपको जो आपको है हाइट लिया जाता है, एडमिट कार्ड का जांच किया जाता है आपको वहाँ पे, और बार कोड पढ़ने के बाद आपको दौड़ने के लिए मौका दिया जाता है। अभ्यर्थियों को मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइजर लाना अनिवार्य होगा। तो जो भी अभ्यर्थी जाएंगे उनको मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइजर लाना अनिवार्य है। साथ ही वहाँ पे आपको दौड़ कैसे लगाना है इससे रिलेटेड भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड किया हूँ। दौड़ से रिलेटेड वीडियो मैंने प्रोवाइड किया अपने चैनल पे, तो उससे आप देख सकते हैं अगर नहीं देखे हैं तो। और जितने भी आर्मी के कैंडिडेट्स हैं उनको खुद मालूम है कि किस प्रकार से रनिंग करना है, बट वहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा हिम्मत आपको काम देगा। आत्मविश्वास सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आपको आत्मविश्वास जरूरी है। और जो राउंड्स आपको बनाए गए रहते हैं इस तरह के आपको परवलयाकार के होते हैं, आपको दीर्घवृत्ताकार के, तो इसको आप क्या करना है कि आपको जब यहाँ से रनिंग कराए जाते हैं लगभग आपको तीन सौ के आसपास के बच्चे को एक बार छोड़ा जाता है। पहले तो आपको अढ़ाई सौ छोड़ा जाता था, लेकिन अब तीन सौ कर दिया गया है। तो यहाँ से जब छोड़ेंगे तो आप अगर आप यहाँ पीछे वाले कैंडिडेट हैं तो आपको रनिंग करके डायरेक्टली यहाँ जाना है। इसको इतना मतलब आपको कट करना है कि इस पे दौड़ना है। बहुत ऐसे कैंडिडेट है जिनको आत्मविश्वास रहता है और ये इस ट्रैक को छोड़ करके वो बाहर से थोड़ा दौड़ने लगते हैं, तो उनको जो चार सौ की ट्रैक हो साढ़े चार सौ, चार सौ बीस पड़ने लगते हैं। तो इस प्रकार से आपको रनिंग बिल्कुल नहीं करना है। ये गलती अगर आप किए तो फिर इसका सज़ा आप ही को भुगतना पड़ेगा। और ख़ास करके आपको टेक्निकल में और आपको जीडी के कैंडिडेट्स को आपको जो मार्क्स ज़्यादा अगर आप फिजिकल में कलेक्ट कर ले तो आपके लिए बेटर हो सकता है। तो इस प्रकार का और भी वीडियो और जानकारी नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।